हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं मनीषा, स्वागत है आपका अपने चैनल MLT Education Point पर। उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ हैं। आज फिर मिले हैं एक नए टॉपिक के साथ। तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक spinal Cord. तो spinal Cord क्या होती है, कहाँ पर प्रेजेंट होती है, इसके फंक्शन क्या होते हैं, इसके स्ट्रक्चर क्या होते हैं, इन सभी के बारे में बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम समझेंगे। Spinal Cord देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, point of view main exam के लिए भी, आपके जनरल नॉलेज के लिए भी। तो spinal Cord के बारे में आज की क्लास में हमें समझना है। Spinal Cord जिसे हम मेरुदंड भी कहते हैं, क्या कहते हैं? मेरुदंड भी कहते हैं। अब ये क्या होती है, कहां पर प्रेजेंट होती है, उसके बारे में बात करते हैं। Spinal Cord जो होती है, देखो हम सभी ने ब्रेन के बारे में पढ़ा है, नर्वस सिस्टम पढ़ा है, नर्वस सिस्टम में हमने ब्रेन पढ़ा है। तो ब्रेन में हमने ब्रेन के तीन भाग पढ़े हैं। सबसे पहला फोर ब्रेन, मिड ब्रेन और हिंड ब्रेन। हिंड ब्रेन में आता है आपका पॉन्स, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा और सेरेबेलम, जिसमें ब्रेन का सबसे जो आखिरी भाग होता है, सबसे आखिरी भाग होता है जिसे हम कहते हैं मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। ये यहाँ पर छोटा सा आपको दिखाई दे रहा है, ये है आपका लिटिल ब्रेन, छोटा ब्रेन जिसे हम कहते हैं, वो है सेरेबेलम। और यहीं से आपके spinal Cord जो है वो स्टार्ट होती है। क्या स्टार्ट होती है? आपकी Spinal Cord जो है वो स्टार्ट होती है। ये जो पीछे आपकी जो रीढ़ की हड्डी होती है उसके अंदर आपकी Spinal Cord होती है। बहुत ही सेंसिटिव और बहुत ही इंपॉर्टेंट भाग है हमारी बॉडी का। तो यहाँ पर ये जो आपको एक ट्यूब लाइक लंबा सा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये है आपकी Spinal Cord. और ये जो है आपके, ये है आपके वर्टिब्रल कॉलम। क्या है? वर्टिब्रल कॉलम, यानी कि ये इसके आसपास हड्डियां है जो कि इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करके रखती है। इसके बारे में भी आगे हम बात करेंगे। तो हमने देखा कि ब्रेन क्या है, सॉरी Spinal Cord क्या है, एक थीन ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, एक थीन पतला सा एक सिलेंड्रिकल शेप का ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, जो कि आपका ब्रेन का जो पार्ट होता है सबसे लास्ट वाला, जिसे हम मेड्यूला ऑब्लोंगेटा कहते हैं, वहां से स्टार्ट होती है। ठीक है, and extend one to second lumbar vertebra. और कहां पर खत्म होती है? स्टार्ट तो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा से होती है, लेकिन एंड कहां पर होती है? तो Spinal Cord एंड होती है आपकी जो L1 और L2, L1 और L2 Lumbar Vertebrae. अब वर्टिब्रा और वर्टिब्रल कॉलम है क्या है उसके बारे में भी थोड़ा सा आगे आपको बताऊंगी। अभी इतना समझिए कि L1 और L2 Lumbar Vertebrae है, यहां पर आपकी एंड होती है आपकी Spinal Cord. ठीक है, इतना I hope आपको यहां पर समझ में आया होगा। देखो Spinal Cord जो है हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक पार्ट है। नर्वस सिस्टम हम पढ़ते हैं तो नर्वस सिस्टम में हम दो चीजें पढ़ते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर आपका ब्रेन और आपका Spinal Cord दोनों आते हैं। और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में हम पहले समझ चुके हैं। तो आपने अगर वो क्लास नहीं देखी है तो पहले आप वो देखिए ताकि आपके सारे आगे की क्लासेस जो है वो अच्छे से समझ में आए।
नेक्स्ट पॉइंट आता है कि it control and regulate most of reflex action. बहुत सारी रिफ्लेक्स एक्टिविटी को ये कंट्रोल एंड रेगुलेट करता है। हमारा ब्रेन भी करता है, लेकिन हमारा Spinal Cord का भी ये इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि ये आपकी रिफ्लेक्स एक्टिविटी को कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करके चलता है, ठीक है। उसके अलावा ये हमारी बॉडी यहाँ पीछे की हड्डी जो होती है उसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करवाता है, आपके पीएनएस को ब्रेन से कनेक्ट करके रखता है, मतलब कि जो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है उसको ब्रेन से कनेक्ट करके रखता है। तो बहुत सारे फंक्शन आपके Spinal Cord के होते हैं, इसीलिए ये भी क्या है, एक हमारे बॉडी का इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके बारे में भी समझना आपको उतना ही जरूरी है जितना कि ब्रेन के बारे में। आगे बढ़ते हैं, शेप कैसा होता है? अभी हमने देखा कि इसका शेप क्या है, Spinal Cord का शेप जो है वो सिलेंड्रिकल होता है। अब लेंथ की अगर इसकी लंबाई की बात करें तो Spinal Cord की लंबाई जो है वो एक मेन में और फीमेल में फीमेल में अलग-अलग हो सकती है। मेन की अगर हम बात करें तो उसमें होती है लगभग 45 सेंटीमीटर और अगर वुमेन की या फीमेल की बात करें तो उसमें होती है 43 सेंटीमीटर, थोड़ी सी छोटी होती है, ठीक है। अब वेट की अगर बात करें तो वेट होता है इसका लगभग कितना, 35 ग्राम, 35 ग्राम लगभग वेट जो है आपके Spinal Cord का होता है। तो ये तो हो गई जनरल बात आपके Spinal Cord के बारे में। अब आगे की ओर अगर हम बढ़े यहाँ पर तो हमें देखने को मिलती है Spinal Cord में वर्टिब्रल कॉलम्स। Spinal Cord तक पहुंचने से पहले हमें इन वर्टिब्रल कॉलम के बारे में समझना होगा, तब जाके हम Spinal Cord के पास पहुंच पाएंगे। अब वर्टिब्रल कॉलम क्या है? वर्टिब्रल कॉलम जो है वो हमारी क्या है, जिसे हम स्पाइनल कॉलम और जिसे हम बैकबोन भी कहते हैं। ये जो पीछे की हमारी बोन होती है वो बैकबोन या उसे स्पाइनल कॉलम कहते हैं, जो कि आपके Spinal Cord को अंदर प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवा कर रखती है। अब ये जो आपकी स्पाइनल कॉलम है या बैकबोन है, इसमें बोन्स ऑफ वर्टिब्रल्स यानी कि इस वर्टिब्रल कॉलम के अंदर बोन्स होती है जिसे हम कहते हैं वर्टिब्रा। क्या कहते हैं? वर्टिब्रा। थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा कि क्या है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप मिस नहीं कर सकते, ठीक है। देखिए यहाँ पर इस डायग्राम को, इस स्ट्रक्चर को जरा ध्यान से देखिए। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं ताकि ज्यादा अच्छे से आप समझ पाएंगे। देखिए यहाँ पर हमें कुछ उभरा हुआ इस तरीके का स्ट्रक्चर एक के ऊपर एक के ऊपर एक कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। ये है हमारी बोन, वर्टिब्रल कॉलम की बोन, जिसे हम वर्टिब्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्टिब्रा कहते हैं। अब देखो यहाँ पर जो वर्टिब्रा है वो कितनी होती है, आपको एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर हमें जो वर्टिब्रा है वो 33 देखने को मिलती है। कितनी? 33 देखने को मिलती है, लेकिन इसमें थोड़ा सा वेरिएशन हो सकता है। आफ्टर एडल्ट स्टेज यानी कि लगभग 20 ईयर के बाद आपको 26 देखने को मिल सकती है। ऐसा क्यों होता है, अब आगे बताती हूँ। They provide protection to spinal cord. इसका काम क्या होता है आपकी वर्टिब्रल कॉलम का, आपके Spinal Cord को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना। आपका Spinal Cord इतना सेंसिटिव ऑर्गन है तो उसको प्रोटेक्शन तो देना पड़ेगा।
जैसे हमारे ब्रेन को प्रोटेक्शन कौन देता है? स्कल देता है। वैसे ही आपके Spinal Cord को प्रोटेक्शन आपके वर्टिब्रल कॉलम देती है। आगे बढ़ते हैं कि they are divided into five different parts. इस वर्टिब्रल कॉलम को हमने फाइव डिफरेंट पार्ट में डिवाइड कर दिया है, यानी कि ये जो हमारी बोन है वो 33 बोन जो है उनको हमने अलग अलग भाग में पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब इस चीज को आप भूलना नहीं है, इसको याद रखना है जो मैं आगे अभी बताने वाली हूँ कि ये 33 और 26 क्यों है। देखो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बात कर रहे हैं हम किसकी, वर्टिब्रल कॉलम की, और वर्टिब्रल कॉलम के अंदर जो वर्टिब्रा है उनकी कितनी बोन है यहाँ पर 33 बोन अगर हम देखें तो यहाँ पर इसको पांच भाग में हमने डिवाइड किया है, जिसमें पहली है आपके सर्वाइकल वर्टिब्रा। अब देखो इस डायग्राम को देखिए, यहाँ पर इस पिक्चर को अगर हम देखें तो हमें यहाँ से, यहाँ पे है हमारा ब्रेन, और ब्रेन से नीचे स्टार्ट हो रही है आपकी Spinal Cord. Spinal Cord जो है वो स्टार्ट होती है आपकी सी यानी कि सर्वाइकल से, यानी कि जो नेक रीजन वाला भाग है वहां से। तो सी वन से सी सेवन तक, सी वन से सी सेवन तक आपकी कहलाती है सर्वाइकल वर्टिब्रा। क्या कहलाती है? सर्वाइकल वर्टिब्रा, जो कि कितनी होती है? सेवन होती है, ठीक है। फिर आती है आपकी थोरेसिक वर्टिब्रा। तो थोरेसिक यानी कि चेस्ट वाली, तो वो वाली होती है कितनी आपकी ट्वेल्व में, तो यानी कि टी वन से टी ट्वेल्व तक। अब टी इसको क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसका नाम क्या है? थोरेसिक। तो टी वन से टी ट्वेल्व तक, ये टी वन से टी ट्वेल्व तक आपकी क्या है? ये थोरेसिक वर्टिब्रा है, जो कि कितनी है? ट्वेल्व, और ये वाली कितनी है? सेवन, ठीक है। ये आपको समझ में आया। अब नेक्स्ट आती है आपकी Lumbar Vertebrae, जो कि कितनी होती है? फाइव होती है। एल वन से एल फाइव तक ये रही, एल वन से एल फाइव तक जो है आपके कितनी होती है? Lumbar Vertebrae पांच होती है। अब यहां पर देखो एक और चीज आती है कि हमने कहा कि Spinal Cord जो है वो स्टार्ट होती है मेडुला ऑब्लोंगेटा से, लेकिन एंड होती है कहां पर? आपके एल वन और एल टू वाले भाग में। तो ये रहा आपका एल वन और एल टू, यानी कि आपके Spinal Cord केवल यहां तक ही होती है, इसके आगे Spinal Cord नहीं होती है। अब इसके बारे में भी मैं आगे बात करूंगी। अभी आगे कंटिन्यू करते हैं, कहां तक पहुंचे हम कि अगला जो है वो आपका आता है सैक्रम, यानी कि यहां पर जो अगली वर्टिब्रा आती है वो आती है सैक्रम, जो कि कितनी होती है? पांच होती है। फ्यूज्ड, अब फ्यूज्ड क्यों लिखा है? पहले यहां पर देखिए, ये जो होती है कितनी होती है? पांच होती है, ठीक है। पांच के बाद में अगली जो आती है वो है आपकी कॉकिक्स, जो कि कितनी होती है? ये यहां पर आपकी कॉकिक्स होती है चार, ठीक है। ये हमने पूरा इसके बारे में समझ लिया। अब देखिए होता क्या है कि जहां पर गड़बड़ी होती है वो है आपके सैक्रम और कॉकिक्स में। अक्सर स्टूडेंट को कंफ्यूजन यहीं पर होता है। अब इसको ध्यान से आप सुनिए और समझिए कि यहाँ पर क्या होता है आखिर में ऐसा।
देखो एडल्ट स्टेज के बाद में क्या होता है कि आपके ये जो सैक्रम वाली वर्टिब्रा है ये फ्यूज्ड हो जाती है, ये पांच से एक बन जाती है। कितनी बन जाती है? एक बन जाती है। तो ये पांच से एक रह गई, और ये जो कॉकिक्स वाली है ये भी आपकी चार से कितनी रह जाती है? एक रह जाती है। इसके कारण यहां पर अगर एडल्ट स्टेज से पहले की बात करें तो आपकी टोटल कितनी हो रही थी जब हम इसको पांच और चार गिन रहे थे? थर्टी थ्री हो रही थी। और जब ये फ्यूज्ड हो जाती है तो कितनी रह जाएगी? ट्वेंटी सिक्स रह जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट यहां पर है। I hope आपको समझ में आया होगा। तो इन वर्टिब्रा के बारे में आपने समझ लिया कि ये कितनी है, थर्टी थ्री वर्टिब्रा। इसके इस तरीके से इसको पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है इस वर्टिब्रल कॉलम को। अब वर्टिब्रल कॉलम से थोड़ा अंदर की ओर चलते हैं, बाहर बाहर का पार्ट हमने समझ लिया। अब थोड़ा अंदर की ओर चलें तो यहीं पर आपके वर्टिब्रल कॉलम के जैसे ही आते हैं आपके वर्टिब्रल या स्पाइनल कॉर्ड के सेगमेंट। क्या कहते हैं? Spinal cord segment. Segment हम उनको कहते हैं, देखो हमारे ब्रेन से भी नर्व्स निकलती है। नर्व्स के बारे में हम सभी जानते हैं नर्व्स क्या होती है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस जो होती है वो जनरेट होती है आपके ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड से आपके बॉडी, बॉडी से फिर स्पाइनल कॉर्ड और फिर ब्रेन तक जो लेकर जाती है, जो इंफॉर्मेशन जाती है, सेंसरी और मोटर नर्व्स होती है, मिक्स्ड नर्व्स होती है। तो ये जो नर्व्स होती है आपके ब्रेन से भी निकलती है और आपके स्पाइनल कॉर्ड से भी निकलती है। जो ब्रेन से नर्व्स निकलती है उनको हम कहते हैं Cranial Nerve. ये जो आपका ब्रेन है यहाँ से भी कुछ नर्व्स निकलती है, ठीक है, इस तरीके से ये नर्व्स निकलती है, इनको हम कहते हैं Cranial Nerve, जो कि कितनी होती है, ट्वेल्व पेयर होती है। हमेशा ध्यान रखना ट्वेल्व पेयर में होती है। और अगर स्पाइनल कॉर्ड की बात करें तो स्पाइनल कॉर्ड से भी आपकी नर्व्स निकलती है। देखिए ये आपको यहाँ से स्पाइनल कॉर्ड से इस तरीके से नर्व्स निकलती हुई दिख रही है, तो ये जो नर्व्स होती है वो थर्टी वन पेयर में होती है। अब हमें आगे की ओर चलते हैं, आपको और कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि स्पाइनल कॉर्ड को हमने डिवाइड किया है इनटू थर्टी वन सेगमेंट में, थर्टी वन सेगमेंट में डिवाइड किया है, जहां से सेगमेंट हम उसको कहते हैं जहां से आपकी जो नर्व्स है, जो Spinal Nerve है वो अराइज होती है, यानी कि निकलती है। तो from which thirty one pair of spinal nerves arises, यानी कि सेगमेंट हमने किसको कह दिया, जहां से आपके Spinal Nerve निकल रही है। जैसे कि यहां से एक Spinal Nerve निकल रही है, ये यहां से एक Spinal Nerve निकल रही है, तो इसको हमने कह दिया सेगमेंट। अब देखो सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि जितना आपके सेगमेंट हो गए उतनी ही आपकी नर्व्स निकल रही होगी। अब देखिए आगे यहाँ पर और भी बहुत सारे कंफ्यूजन आते हैं जो कि स्टूडेंट को रहते हैं। हर एक कंफ्यूजन आज की क्लास में आपका क्लियर होगा, बस आपका फोकस पूरा यही होना चाहिए। देखिए हमने कहा कि this is a segment give rise to thirty one pair of nerves, thirty one pair of nerves होते हैं और थर्टी वन आपके सेगमेंट होते हैं। देखिए अगर हम बात करें तो इन नर्व्स का नाम रखा गया है अकॉर्डिंग टू आपका जो हमने वर्टिब्रल कॉलम पढ़ा है, जो वर्टिब्रा पढ़ा है उसी के हिसाब से थोड़ा सा कम ज्यादा होगा। अब वो क्यों होगा वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उसी के हिसाब से यहाँ पर इसका नाम रखा गया है कि हमने पढ़ा सर्वाइकल सेगमेंट, सर्वाइकल वर्टिब्रा पढ़ा है, वैसे ही सर्वाइकल सेगमेंट और सर्वाइकल नर्व्स भी हमें देखने को मिलती है।
अब हमने सर्वाइकल वर्टिब्रा पढ़े थे सेवन और यहाँ पर जो आपकी सर्वाइकल नर्व्स है वो एट है। ऐसा क्यों है? देखिए यहाँ पर आप इस चीज को समझिए कि ये हमने पढ़ा, ये वाला है हमारा सर्वाइकल वाला भाग जहां से आपकी नर्व्स निकल रही है जो कि कितनी है, एट है। अब हमने सर्वाइकल वर्टिब्रा पढ़ी थी तो वो सेवन थी, एट क्यों है? क्योंकि हमारा देखो सर्वाइकल स्टार्ट हो रहा था ये यहाँ से एक से, लेकिन हमारी जो नर्व्स निकल रही है वो नर्व्स आपके ऊपर से निकल रही है। देखिए इस चीज को यहाँ पर देखिए, यहाँ से एक ये यहाँ से भी निकल गई, एक ये यहाँ से भी निकल गई, तो कितनी हो जाएगी जब हम यहाँ सेवन तक निकालेंगे तो यहाँ से हमारी टोटल कितनी नर्व्स निकलेगी, एट नर्व्स निकलेगी। लेकिन ये पेयर में होती है, एट इधर से है तो एट इधर से भी निकलेगी, ठीक है। अब सर्वाइकल के बाद अगला जो है आपका लंबर सेगमेंट या लंबर नर्व्स आती है, सॉरी लंबर नहीं, उससे पहले थोरेसिक है, थोरेसिक सेगमेंट और थोरेसिक नर्व्स आती है जो कि ट्वेल्व पेयर में होती है। जितनी आपकी वर्टिब्रा होती है उतनी ही यहाँ पर आपकी क्या होती है, नर्व्स भी होती है, ठीक है। अब अगला लंबर सेगमेंट, तो लंबर सेगमेंट भी जितना आपकी Lumbar Vertebrae होती है उतनी ही आपकी लंबर नर्व्स भी होती है जो कि फाइव पेयर में होती है। ये यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, यह पेयर में होती है। अब सेक्रल सेगमेंट और सेक्रल नर्व्स की बात करें तो ये भी कितनी होती है, पांच होती है, फाइव पेयर में होती है, ये यहाँ पर सेक्रल है। और अगर कॉक्सीजियल की बात करें तो ये ओनली वन पेयर में होती है, यहाँ से केवल एक ही निकल रही होती है, ये यहाँ से केवल एक ही निकल रही होती है और ये होती है आपकी कॉक्सीजियल सेगमेंट। अब यहाँ पर आपके माइंड में एक डाउट आ रहा होगा कि हमने कहा कि Spinal Cord तो आपकी L1 और L2 पर ही खत्म हो रही है, तो ये नर्व्स आगे कैसे निकल रही है? एक तरफ तो हम कह रहे हैं कि Spinal Cord से नर्व्स निकलती है और एक तरफ हम, हम कह रहे हैं कि L1 और L2 पे Spinal Cord खत्म हो जाती है, तो ये आगे की जो नर्व्स है जो सेक्रल तक और कॉक्सीजियल तक आ रही है वो कैसे निकल रही है? देखो यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है कि यहाँ पर क्या होता है, इस चीज को आप यहाँ पर समझिए कि होता क्या है। यहाँ पर इस डायग्राम में आप देखना कि यहाँ पर होता क्या है कि ड्यूरिंग एम्ब्रियोनिक स्टेज जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है तब आपके Spinal Cord, आपकी जो वर्टिब्रल कॉलम है वो दोनों इक्वल होती है। लेकिन जैसे ही उसका जन्म होता है चार से पांच साल के बाद आपकी जो Spinal Cord है उसका ग्रोथ होना बंद हो जाती है और आपकी जो स्पाइनल कॉलम है वो बढ़ती रहती है, ठीक है। आपके स्पाइनल कॉलम मतलब कि वर्टिब्रल कॉलम, स्पाइनल कॉलम नहीं वर्टिब्रल कॉलम कहेंगे हम उसको, वर्टिब्रल कॉलम बढ़ती रहेगी, ठीक है, लेकिन वर्टिब्रा बढ़ती रहेगी, लेकिन आपकी Spinal Cord जो है वो रुक जाएगी, वो आगे नहीं बढ़ेगी, चार से पांच साल के बाद बंद हो जाएगी। तो इसीलिए ये यहाँ पर आपकी L1 और L2 तक ही रुक जाती है, ये यहाँ पर L1 और L2 तक ही रुक जाती है। लेकिन हमारी नर्व्स कैसे निकल रही है उसके बारे में हमें समझना है। तो नर्व्स आपके निकल रही है इस तरीके से, यहाँ पर खत्म हो रही है, लेकिन ये नर्व्स आगे इस तरीके से निकलती रहती है। इससे ये यहाँ पर एक गुच्छा बन जाता है और ये यहाँ पर इस तरीके से ऐसे निकलती रहती है। ये इधर भी निकलती रहती है, इधर भी निकलती रहती है। तो इसके कारण यहाँ पर जो है आपकी नर्व्स निकलती है और इसीलिए यहाँ पर 31 होती है ये, और यहाँ पर आपके सेक्रल और कॉक्सिजियल से भी निकलती है। Spinal Cord तो यहाँ खत्म हो रही है, लेकिन यहाँ से नर्व्स निकलती है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक गुच्छा बन जाता है, उस गुच्छे को हम कहते हैं कॉर्डा इक्विना। उसके बारे में भी आगे बताऊंगी मैं, कोडा इक्विना। तो ये कॉन्सेप्ट भी आपको यहाँ पर क्लियर हुआ कि क्यों नर्व्स जो है वो नीचे तक आ रही है, क्योंकि यहाँ पर Spinal Cord खत्म हो रही है लेकिन ये नर्व्स आगे की ओर कंटिन्यू रहती है। ठीक है, ये वाली चीज आपने Spinal Nerve के बारे में भी समझ लिया। अब आगे की ओर चलें, हमने पहले वर्टिब्रल कॉलम देखे, वर्टिब्रल कॉलम से अंदर गए तो हमें नर्व्स दिखी। अब नर्व्स के और अंदर अगर हम जाएंगे तो हमें कवरिंग दिखेगी, Spinal Cord की कवरिंग दिखेगी। जैसे हमें ब्रेन की भी कवरिंग थी, उसी प्रकार वही कवरिंग आपके ब्रेन से Spinal Cord तक कंटिन्यू होती है, जिसे हम मेनिंजिस कहते हैं। ये जो होती है it is protected and covered by the layer of tissue called meninges, यानी कि यहाँ पर एक टिश्यू की लेयर्स होती है, ठीक है, जिसे हम मेनिंजिस कहते हैं, जो कि तीन लेयर से मिलकर बनी हुई होती है। ये हमारे Spinal Cord को प्रोटेक्शन और नरिशमेंट देती है, क्योंकि Spinal Cord इतना जरूरी भाग है, इतना इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो उसको नरिशमेंट और प्रोटेक्शन देना पड़ेगा। तो एक तो आपकी वर्टिब्रल कॉलम दे रही है प्रोटेक्शन, और दूसरा आपके ये जो कवरिंग है, जो मेनिंजिस है, ये प्रोटेक्शन दे रही है। मेनिंजिस के बारे में हमने ब्रेन में भी समझा है। तो मेनिंजिस क्या है, यहाँ पर तीन लेयर से मिलकर बनी हुई है, जो कि कौन कौन सी है, एक है ड्यूरामेटर, एरेक्नॉइड मेटर और पिया मेटर। यानी कि अगर हम यहाँ पर समझें तो ये आपकी मान लो Spinal Cord है, ठीक है, ये आपके Spinal Cord है। अब यहाँ पर इसके आउटर कवरिंग में तीन लेयर हमें देखने को मिलेगी। पहली लेयर है, दूसरी ये वाली और तीसरी ये वाली। जो सबसे आउटर मोस्ट Spinal Cord तक जाने से पहले हमें तीन लेयर को क्रॉस करना होगा। तो पहली लेयर जो सबसे आउटर मोस्ट होती है वो है ड्यूरामेटर। फिर और अंदर अगर हम चलें तो फिर हमें देखने को मिलेगी एरेक्नॉइड मेटर। फिर और अंदर अगर हम चलें तो हमें देखने को मिलेगी पिया मेटर। फिर आपके Spinal Cord आएगी। अब देखिए यहाँ पर हमने देखा कि एक है ड्यूरामेटर और एक है एरेक्नॉइड मेटर, तो इन दोनों के बीच में हमें कुछ स्पेस दिखाई दे रहा है। Between the dura mater and arachnoid mater हमें एक स्पेस दिखाई देगा जिसे हम सब ड्यूरल स्पेस कहते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि space between dura mater and arachnoid mater, उसको हमने क्या कहा, सब ड्यूरल स्पेस कहा। फिर इसी प्रकार आपके जो एरेक्नॉइड मेटर और पिया मेटर, एरेक्नॉइड मेटर और पिया मेटर के बीच में जो स्पेस आएगा उसको हम सब एरेक्नॉइड स्पेस कहते हैं, जो कि आपके एरेक्नॉइड मेटर और पिया मेटर के बीच में होता है। और इसके बीच में ये जो स्पेस है, इसी स्पेस में आपका भरा हुआ होता है एक फ्लूइड जिसे हम सी एस एफ कहते हैं, सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। इसके बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं, सी एस एफ क्या होता है, इसके क्या फंक्शंस होते हैं, ये सभी हम पढ़ चुके हैं। तो सी एस एफ क्या कर रहा है, इसको प्रोटेक्शन और नरिशमेंट यहाँ पर देता है, इसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करवाता है।
ठीक है, अब ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपने समझ लिया। अब हम फाइनली हमारे Spinal Cord तक पहुंच गए हैं। ठीक है, कहाँ पहुंच गए? हमारे Spinal Cord तक पहुंच गए। अब Spinal Cord में हमें मेनली तीन चीजें पढ़नी है। आगे हम इसका क्रॉस सेक्शन भी करके देखेंगे, लेकिन देखिए अगर हम इसका Spinal Cord का बाहरी वाला भाग देखेंगे तो हमें तीन चीजें देखने को मिलेगी। हमने कहा कि हमारा Spinal Cord स्टार्ट होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, ब्रेन का सबसे लास्ट वाला पार्ट, लेकिन ये खत्म हो रहा है आपका L1 या फिर L2 वाले पार्ट तक, यानी कि Lumbar Vertebrae तक। ठीक है, अब यहाँ पर हमें दिख रहा है कि कॉनिकल, एक कॉनिकल जैसा शेप बन रहा है। उस कॉनिकल वाले शेप को हम कहते हैं कॉनस मेडुलरिस, जहां पर आपकी Spinal Cord खत्म हो रही है। अब Spinal Cord के खत्म होने के बाद में एक चीज आती है यहाँ पर, कॉर्डा इक्विना। अब ये कॉर्डा इक्विना क्या है? हमने कहा कि हमारी जो नर्व्स निकल रही है वो कुछ इस तरीके से निकल रही है। अब Spinal Cord तो यहाँ तक खत्म हो गई, लेकिन यहाँ पर इसके एंड से इस तरीके से नर्व्स जो है वो निकलती रहती है। तो जब ये नर्व्स निकलती है तो यहाँ पर एक गुच्छा बन जाता है। घोड़े की पूंछ देखिए ना हम सभी ने, घोड़े की पूंछ के जैसा यहाँ पर एक गुच्छा बन जाता है जिसे हम कॉर्डा इक्विना कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉर्डा इक्विना कहते हैं। तीसरा भाग आता है फाइलम टर्मिनल। फाइलम टर्मिनल क्या होता है? तो फाइलम टर्मिनल देखिए कि यहाँ पर एक लंबी सी पूंछ के जैसी दिखाई दे रही है आपको, एक लंबी सी पूंछ निकल रही है, लंबी सी टेल निकल रही है। ये निकलती है आपके जो पिया मेटर वाला भाग है उसी के थोड़ा सा लेयर जो है वो आगे इस तरीके से यहाँ पर निकल जाती है, उसको हम कह देते हैं फाइलम टर्मिनल। ठीक है, ये तीनों कॉन्सेप्ट भी I hope यहाँ पर आपको क्लियर हुए होंगे कि Spinal Cord छोटी हो जाती है तो वो क्यों रहती है छोटी, उसके बाद में वो जो आगे वाला भाग से नर्व्स क्यों निकलती है वो भी हमने देख लिया। Spinal Nerve जो है वो 31 क्यों होती है और स्पाइनल कॉलम 33 होते हैं, ऐसा क्यों होता है वो भी हमने समझ लिया। ये सारी चीजें I hope अभी तक जो हमने पढ़ा वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। अब अगला आता है आपका Spinal Cord के एनलार्जमेंट। क्या आते हैं Spinal Cord के एनलार्जमेंट? देखो हमारी जो Spinal Cord है उसमें कुछ ऐसे इस तरीके से उभरा हुआ हिस्सा हमें देखने को मिलता है। कहीं कहीं भाग में हमें उभरा हुआ हिस्सा देखने को मिलता है इस तरीके से, उसको हम कहते हैं एनलार्जमेंट। ये एनलार्जमेंट जो है वो there are two major enlargement in the spinal cord, दो देखने को मिलते हैं, एक होता है सर्वाइकल और एक होता है लंबर इनलार्जमेंट। सर्वाइकल मतलब कि आपका जो सर्वाइकल वाले भाग में हमें देखने को मिलेगा और लंबर मतलब कि आपका जो लंबर वाला भाग है उसमें देखने को मिलेगा। अब देखिए सर्वाइकल जो है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, कहाँ पर खत्म होता है। सर्वाइकल स्टार्ट होता है जिसे हम कहते हैं सुपीरियर इनलार्जमेंट कहते हैं क्योंकि ये ऊपर होता है। अब ये extend from the fourth cervical vertebra to the first thoracic vertebra, C four से टी वन। अब सी फोर कहाँ है आपका, ये रहा सी फोर, ये रहा टी वन। तो यहाँ पर जो आपका निकल रहा है उसको हम कहेंगे सर्वाइकल सर्वाइकल इनलार्जमेंट। अब इसी प्रकार आपका थोरेसिक वाला भी होगा, सॉरी लंबर इनलार्जमेंट भी होगा, जो कि आपका निकलेगा टी नाइन से टी ट्वेल्व तक। ठीक है, कहां से, टी नाइन से, ये रहा आपका टी नाइन से टी ट्वेल्व तक, इसको हम कहेंगे लंबर इनलार्जमेंट। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट भी I hope यहाँ पर आपको क्लियर होगा कि इनलार्जमेंट हमें देखने को मिल सकता है, जो कि इस तरीके से यहाँ पे कुछ उभरा हुआ हिस्सा यहाँ पे थोड़ा सा इस तरीके से हमें देखने को मिल जाता है, ये इस तरीके से, वो सभी Spinal Cord में होता है। ठीक है, तो ये वाला हो गया हमारा इनलार्जमेंट वाला पार्ट। अब आता है हमारी main internal structure of spinal cord. अगर हम Spinal Cord के इंटरनल स्ट्रक्चर को देखें, मतलब कि जैसे ये हमारे Spinal Cord है, Spinal Cord को हम क्रॉस सेक्शन काटते हैं। अगर हमें इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी करती करनी है डिटेल, तो उसके लिए हमें उसका क्रॉस सेक्शन काटना पड़ेगा। तो ये जो पेन है इसको मैंने बीच में से इस तरीके से काट दिया, तो ऊपर का हिस्सा अलग अलग हो गया, नीचे का हिस्सा अलग हो गया। अब मैं अगर इसके हिस्से को देखूंगी, यहाँ पर देखिए ये वाला भाग है, तो ये मैंने ऊपर का हिस्सा अलग कर दिया और नीचे का अलग कर दिया। अगर हम नीचे का हिस्सा इस तरीके से देखेंगे तो हम ये वाला भाग देखेंगे, इस वाले पोर्शन में हमें ऊपर से दिखाई देगा। तो यही वाला आपके Spinal Cord का ये वाला क्रॉस सेक्शन है, जिसमें आपको एक बटरफ्लाई के जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा, ऐसा लग रहा है जैसे तितली उड़ रही है। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये वाला है आपका Spinal Cord का क्रॉस सेक्शन। Spinal Cord के क्रॉस सेक्शन में हमें दो चीजें देखने को मिलती है। दो चीजें क्या-क्या देखने को मिलती है देखिए, spinal cord is composed of inner core of grey matter surrounded by an outer covering of white matter. क्या-क्या है दो चीजें, पहली है आपकी यहाँ पर ग्रे मैटर और दूसरी है यहाँ पर आपकी व्हाइट मैटर। ग्रे मैटर और व्हाइट मैटर हम ब्रेन में भी पढ़ते हैं। जो ब्रेन का जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो ग्रे ग्रे कलर का दिखाई देता है, अंदर वाला व्हाइट कलर का दिखाई दे रहा है। यहाँ पर उल्टा है, आपके अंदर वाला भाग जो है वो हमें ग्रे कलर का दिखाई देगा, अंदर वाला भाग जो है वो हमें ग्रे कलर का दिखाई देगा और बाहर वाला जो भाग है वो हमें व्हाइट कलर का दिखाई देगा। अब यहाँ पर हमें सेम ऐसे तितली के जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, दिख रहा है, इसको हमने कहा ग्रे मैटर। अब ग्रे मैटर क्यों कहा, देखिए हम सभी ने पढ़ा है किसके बारे में, न्यूरॉन्स के बारे में। ये है आपका न्यूरॉन्स, सॉरी थोड़ा सा स्ट्रक्चर सही नहीं बना है पर समझ लीजिए। ठीक है, ये वाला न्यूरॉन्स है, यहाँ से हमारे डेंड्राइट्स निकलते हैं। ठीक है, ये डेंड्राइट्स हो गया, ये यहाँ से इसका टर्मिनल एंड हो गया। अब देखिए हम इसमें पढ़ते हैं कि ये वाला जो भाग है वो आपका सेल बॉडी वाला है और ये वाला आपके डेंड्राइट्स वाला भाग है, और इसके अंदर आपके ग्रेन्यूल्स होते हैं जिसे हम नीसल ग्रेन्यूल्स कहते हैं। तो ये जो नीसल ग्रेन्यूल्स है वो आपके इस वाले भाग को, ग्रे मैटर वाले भाग को ग्रे कलर प्रोवाइड करवाता है, इसीलिए इसको हम ग्रे मैटर कहते हैं। और ग्रे मैटर बना हुआ होता है आपके इस सेल बॉडी और इन डेंड्राइट से मिलकर। और ये जो व्हाइट मैटर, पूरा व्हाइट वाला जो पोर्शन दिखाई दे रहा है वो बनता है आपके इस एक्सोन वाले भाग से। और ये जो एक्सोन है, इस एक्सोन में हमें देखने को मिलती है माइलिनेटेड शीथ, माइलिनेटेड शीथ जो कि व्हाइट कलर की होती है, और उसी के कारण यहाँ पर इसका इतना इतना भाग जो है वो पूरा व्हाइट कलर का देखने को मिलता है। तो I hope यहाँ पर आपको समझ में आया होगा कि इसको हम ग्रे मैटर और व्हाइट मैटर क्यों कहते हैं। अब आगे की ओर बढ़े यहाँ पर, तो ये जो ग्रे मैटर है इसमें हमें कुछ हॉर्न्स भी देखने को मिलते हैं। अब देखिए ग्रे मैटर जो है वो क्या है, consist of Neuro cell body, cell body से मिलकर बना हुआ होता है और यहाँ पर डेंड्राइट्स भी होते हैं। और exactly in the centre of grey matter there is canal called central canal. एक चीज और यहाँ पर आती है कि यहाँ पर आपकी जो ग्रे मैटर है उस ग्रे मैटर के हम बीच में हमें एक कैनाल देखने को मिलती है, ठीक है। ये इस तरीके से एक होल, एक कैनाल देखने को मिलता है जिसे हम सेंट्रल कैनाल कहते हैं। इस तरीके से हमने इसका क्रॉस सेक्शन काटा, इसके बीच में एक कैनाल होती है, उस कैनाल के अंदर सीएसएफ यानी कि सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो है वो भरा हुआ होता है। क्या होता है? सीएसएफ भरा हुआ होता है। अब ग्रे मैटर में हमने देखा कि ये तितली के जैसा स्ट्रक्चर है, तो यहाँ से कुछ इस तरीके से सींग निकले हुए दिखाई दे रहे हैं। एक सींग इधर निकल रहा है, एक इधर निकल रहा है, एक इधर निकल रहा है, एक इधर निकल रहा है। इन सींग को हम कहते हैं हॉर्न्स। क्या कहते हैं? हॉर्न्स। यहाँ पर लिख लेते हैं, ये है हॉर्न्स। तो ये हॉर्न्स जो होते हैं यहाँ पर सींग दिखाई दे रहे हैं। अब देखो हमने इसको इस तरीके से पढ़ा। अब मैं जैसे ऐसे खड़ी हूं तो मेरी Spinal Cord आगे की तरफ भी है और पीछे की तरफ भी है, ठीक है। यानी कि आगे वाला भाग को हम कह देंगे वेंट्रल और पीछे वाले भाग को हम कह देंगे डॉर्सल, या फिर आगे वाले भाग को एंटीरियर और पीछे वाले भाग को पोस्टीरियर। अब यहाँ पर भी सेम वैसा ही होगा, ये हमने इसको क्रॉस सेक्शन किया लेकिन आगे वाला भाग और पीछे वाला भाग तो वैसा ही है। तो आगे वाले भाग को हम कह देंगे एंटीरियर या फिर वेंट्रल भी कह सकते हैं, और पीछे वाला जो भाग है इसको हम कह देंगे पोस्टीरियर, ठीक है। तो ये जो पोस्टीरियर पीछे वाले हॉर्न्स है इसको हम पोस्टीरियर हॉर्न्स कह देंगे, आगे वाले को हम एंटीरियर हॉर्न्स कह देंगे। इसी प्रकार आपके जो व्हाइट मैटर में भी होगा, व्हाइट मैटर में हम हॉर्न्स नहीं लिखते हैं, व्हाइट मैटर में हम कॉलम लिखते हैं। तो पीछे वाला जो होगा वो हमारा पोस्टीरियर कॉलम होगा और आगे वाला हमारा एंटीरियर कॉलम होगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो हमें दिखाई दे रहा है इसको हम कहते हैं फीशर, और यहाँ पर ये जो पीछे वाला होता है इसको हम कहते हैं सल्कस। क्या कहते हैं? ये है फीशर और ये है सल्कस। तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको I hope clear हुआ होगा, क्रॉस सेक्शन वाला। व्हाइट मैटर, तो व्हाइट मैटर हमारा बना हुआ होता है माइलिनेटेड एक्सोन शीथ से, और यहाँ पर व्हाइट मैटर को हमने अरेंज किया है किसके फॉर्म में? कॉलम के फॉर्म में। क्या कहा हमने इसको? कॉलम कहा। आगे बढ़ते हैं हम। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि हमने कहा कि Spinal Cord जो है वो रिफ्लेक्स एक्टिविटी शो करता है। रिफ्लेक्स एक्टिविटी कैसे देता है कि देखिए, reflex activity can be simply defined as involuntary and immediately response of voluntary muscles to a specific stimulus. यानी कि Spinal Cord तक कोई भी स्टिमुलस पहुंचता है, देखो सबसे पहले कहां पर गया, सबसे पहले जाता है आपका, यानी कि ये बॉडी, बॉडी ऑर्गन कोई भी रिस्पॉन्स देना है तो वहां से स्टिमुलेशन जो है वो गया आपके Spinal Cord तक जाएगा। Spinal Cord से फिर वो कहाँ पहुंचेगा, Spinal Cord उसको कहाँ पहुंचाएगी, आपके ब्रेन तक पहुंचाएगी। ब्रेन जो है उसके अगेंस्ट रिस्पॉन्स देगा और फिर वो आपके इंफॉर्मेशन Spinal Cord के पास आएगी, Spinal Cord से फिर आपके जो इफेक्टर ऑर्गन है वहां तक जाएगी। अब यहाँ पर इसको लेकर जाता है सेंसरी नर्व्स। कौन लेकर जाता है? Sensory nerves. और यहाँ पर जो लेकर आ रही है वो कौन लेकर आती है? Motor nerves.
कौन लेकर आती है? मोटर नर्व्स, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि आपको कुछ तुरंत एक्शन करना पड़ता है। हमने यहाँ पर दो चीजें देखी है, एक देखा है इनवॉलेंट्री और एक देखा है वॉलेंट्री। तो इनवॉलेंट्री कौन से होंगे? जो कि हमारी बॉडी के हमारे कंट्रोल में नहीं है। अब हार्ट है तो हार्ट हमारे कंट्रोल में है नहीं है, लेकिन वॉलेंट्री वो चीज होगी जो कि हमारे कंट्रोल में है, मतलब कि मैं मेरा हाथ हिला रही हूँ, मेरी मर्जी होगा तो मैं घुमाऊंगी, नहीं तो नहीं घुमाऊंगी। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपकी जो वॉलेंट्री यानी कि आपकी जो वॉलेंट्री मसल्स है वो कभी-कभी आपको इनवॉलेंट्री रिस्पॉन्स उसको देना पड़ता है। कैसे? मतलब कि जैसे कि मेरा हाथ है, किसी भी गर्म चीज पे हाथ लग गया तो वहां से तुरंत हाथ हट जाता है। गर्म पानी में हाथ डल गया तो तुरंत वहां से हाथ डल जाता है। ऐसा तो है नहीं कि हम सोच समझ के हटाते हैं कि भैया गर्म पानी में हाथ हटाए या नहीं हटाए, ऐसा होता है? नहीं होता है। तो वहां पर तुरंत हाथ हट जाता है। हमारी है वो वॉलेंट्री मसल्स, लेकिन हाथ वहां से तुरंत हट रहा है, वो हो जाता है आपका इनवॉलेंट्री इमीडिएट रिस्पॉन्स, ठीक है। और वो आपका Spinal Cord भी देती है और उसी को हम रिफ्लेक्स एक्शन कह देते हैं। Spinal Cord तुरंत उसको एक्शन देती है। अब देखो यहां से आपके Spinal Cord पे जाएगा, फिर ब्रेन पे जाएगा, ब्रेन से फिर Spinal Cord पे आएगा, इतने में बहुत टाइम लग जाता है। तो आपके Spinal Cord ही रिफ्लेक्स एक्शन उसको दे देती है, ठीक है। ये यहाँ पर भी ये मैंने वही चीज, सारी चीज बताई है जो कि अभी मैंने आपको बताई। ये आपका लॉन्ग रिफ्लेक्स है जो कि आपके ब्रेन तक जा रहा है, और एक शॉर्ट रिफ्लेक्स होता है जो कि आपके Spinal Cord से ही आ जाता है। तो ये वाला आपके ब्रेन तक जा रहा है, इसलिए इसको हमने कहा लॉन्ग रिफ्लेक्स। और जो रिफ्लेक्स आपके ब्रेन से आता है उसको हम क्रेनियल रिफ्लेक्स कहते हैं, और जो आपके Spinal Cord से आता है उसको हम स्पाइनल रिफ्लेक्स कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज और रहती है कि the pathway followed by nerve impulse that produce the reflex activity is known as reflex arch. यहाँ पर इसको रिफ्लेक्स आर्च कहते हैं कि यहाँ पर क्या होता है कि आपकी जो नर्व इंपल्सेस हैं, ठीक है, जो भी एक्टिविटीज हो रही है, रिफ्लेक्स एक्टिविटी हो रही है, they produce the reflex activity. जो नर्व्स इंपल्सेस है वो मैसेज को लेकर आ रही है, ब्रेन तक पहुंचा रही है, ये सारा जो पाथवे चल रहा है इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्स आर्च, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट होता है आपका Spinal Cord का। तो हमने पढ़ा Spinal Cord के बारे में कि Spinal Cord क्या होती है, कहाँ पर प्रेजेंट होती है, वर्टिब्रल कॉलम क्या होती है, नर्व्स क्या होती है, Spinal Cord से नर्व्स कहाँ से निकलती है। हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आपको अच्छी क्लास I hope अच्छे से समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thank you.